फ्रेंड्स, आज जो story मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उसका शीर्षक है दर्जी की सीख। एक दिन स्कूल में छुट्टी की घोषणा होने के कारण एक दर्जी का बेटा अपने पापा की दुकान पर चला गया। वहां जाकर वह बड़े ध्यान से अपने पापा को काम करते हुए देखने लगा। उसने देखा कि उसके पापा कैंची से कपड़े को काटते हैं और कैंची को पैर से दबा कर रख देते हैं, फिर सुई से कपड़े को सीते हैं और सीने के बाद सुई को अपनी टोपी पर लगा लेते हैं। जब उसने इसी क्रिया को चार पांच बार देखा तो उससे रहा नहीं गया, तो उसने अपने पापा से कहा कि वह एक बात उनसे पूछना चाहता है। तो पापा ने कहा, बोलो बेटा, क्या पूछना चाहते हो? बेटे ने कहा, पापा मैं बड़ी देर से आपको देख रहा हूँ, आप जब भी कपड़ा काटते हैं उसके बाद कैंची को पैरों के नीचे दबा देते हैं और सुई से कपड़ा सीने के बाद उसे टोपी पर लगा लेते हैं, ऐसा क्यों? इसका जो उत्तर पिताजी ने दिया उन दो पंक्तियों में मानो उसने जिंदगी का सार समझा दिया। उत्तर था, बेटा कैंची काटने का काम करती है और सुई जोड़ने का काम करती है और काटने वाले की जगह हमेशा नीची होती है, परंतु जोड़ने वाले की जगह हमेशा ऊपर होती है। यही कारण है मैं सुई को टोपी पर लगाता हूँ और कैंची को पैर के नीचे रखता हूँ। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की story comment करके ज़रूर बताना और इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। Thank you.